हेलो चिल्ड्रंस, आज मैं आपको पार्ट दस पढ़ाऊँगी, जिसका नाम है काल। इंग्लिश में इसे टेंस कहते हैं। काल का अर्थ है समय मतलब जो वाक्य हमें समय का ज्ञान कराते हैं, बोध कराते हैं, उनको काल कहते हैं। जैसे देखिए, सुधा पढ़ रही है, ये पढ़ रही है क्या है? क्रिया है। मुकुल आज स्कूल गया था गया था मतलब क्रिया है। ट्रेन एक घंटे बाद आएगी मतलब आएगी मतलब क्रिया है। उपयुक्त तीनों वाक्यों में क्रिया, की क्रियाओं में आप देख रहे हैं, पहले वाक्य में पढ़ने की क्रिया हो रही है मतलब वर्तमान में वो भी चल रहा है। दूसरे वाक्य में जाने की क्रिया पूरी हो चुकी है मतलब वो जा चुका है तो बीता हुआ समय है। तीसरे वाक्य में आने की क्रिया अभी पूरी नहीं हुई मतलब आने वाली है, आने वाला समय बता रहा है। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने के समय का ज्ञान हो उसे काल कहते हैं। जैसे हर्ष लिख रहा है वर्तमान काल, हर्ष लिख रहा था भूतकाल, हर्ष लिखेगा भविष्य काल। याद रखिए बच्चों कि बच्चों काल के बदलने पर क्रिया के रूप में भी परिवर्तन आ जाता है। काल के भेद, काल के तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल तथा भविष्य काल। वर्तमान काल जिस समय कोई क्रिया हो रही है या होती है उस समय वह क्रिया वर्तमान काल में होती है। जैसे हम टीवी देख रहे हैं, पापा जी कार्यालय का काम कर रहे हैं, मम्मी जी खाना बना रही हैं। उपयुक्त वाक्यों में कार्य वर्तमान समय में हो रहा है। भूतकाल क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि कार्य पूरा हो चुका है वह क्रिया भूतकाल की कहलाती है। जैसे मैंने ताजमहल देखा था, नानी जी ने कल कहानी सुनाई थी, मैं नानी जी के घर गया था। उपयुक्त वाक्यों में बीते हुए समय भूतकाल में कार्य के होने का पता चलता है। भविष्यकाल क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया आने वाले समय में कभी होगी उसे भविष्यकाल कहते हैं। जैसे आज से मैं सच बोलूँगा, कल मामा जी आएंगे, हम सर्कस देखने गए। उपयुक्त वाक्यों में आने वाले समय में कार्य के पूरा होने का पता चलता है।